आज का दिन कठीन जरूर है लेकिन कल थोड़ा बहतर होगा इसलिए उमीद मत छोड़ना भविश से जरूर बहतरीन होगा अकवर और विर्वल की कई सारी कहानिया आपने सुनी होगी लेकिन ये कहानी वाकई मज़ेदार है एलो दोस्तो मेरा नाम है राहूर एक बार बादसा अकवर सिकार की तलास में जंगल में जाते हैं और तलवार निकानने के समय गलती से उनकी उंगली कड़ जाती है फून निकलने लगता है बादसा वैसे ही परेसान थे चिला रहे थे जोर जोर से पिर्वल क्योंकि सात ही होते थे जहां जहां अकवर होते थे फिर्वल ने कहा महराज सांत हो जाईये कोई परेसानी की बात नहीं है सब ठीक हो जाएगा वैसे भी तुमारे जीवन में जो होता है अच्छे के लिए होता है जैसे ही एकवर ने ये बात सुनी बात्सा ने कहा अजीब मुर्ख इनसान हो यहाँ चोट लग गई है फून निकल रहा है और तुम्हें बिल्कुल भी आदर करना नहीं आता है और ये कहने के बाद बात्सा अकवर ने बीरवल को तुरंत काविकोटरी में डालने का आदेश इतना गुस्सा हो गय थे विरवल ने कहा महराज वैसे तो मैं आपका खास हूं लेकिन आज आप मुझे कालकोठी में भेज रहे हैं लेकिन अब भी मैं अपनी ये बात पर टिका रहूंगा जो होता है अच्छे के लिए होता है गुस्सा में अकबर बचे हुए कुछ सैनिक के साथ ही जंगल में और अंदर चले गए पीछा करते करते वो जंगल में कब भटक गए उन्हें भी पता नहीं चला उन्हें कभीले वालों ने पकर लिया उन्होंने बताया कि मैं बादसा अकवर हूँ कभीले वालों ने उनकी एक न सुनी बोले होंगे बादसा अब तो तुम्हारी बली चड़ेगी बादसा को लगा अब सब खतम हो चुका है उनका अंतिम समय नजदीक आ चुका है अभी उनमें से किसी एक की नजर बादसा की उस उंगली पर पड़ी इसको चोट लगा था उसने कहा इसकी तो पहले ही बली चड़ चुकी है ये देखकर कभीले वालों ने उनको छोड़ दिया वे वापस आने लगे और आते समय उनको याद आई वो बात कि जो होता है अच्छे के लिए होता है लेकिन फिर बादसा अकबर ने सोचा चलो मेरे साथ तो अच्छा हुआ मेरी यहां बली नहीं चड़ी लेकिन विरवल के साथ क्या अच्छा हुआ उसको तो मैंने काल कोठरी में डलवा दिया पुरंट बादसा अकबर महल पहुँचे और जाकर बिरवल से मिले उसको पूरी कहानी बताए कि जंगल में मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ भूले यह सब तो ठीक है मेरे साथ अच्छा हुआ लेकिन तेरे साथ क्या अच्छा हुआ इर्वल इर्वल ने कहा महराज जहां आप होते वहां मैं होता आपके साथ दोनों साथ चलते प्रवीले वाले आपकी बली नहीं चढ़ाते तो कि आपकी उंगली में चोट लगी तो किसकी बली चढ़ाते तेरी बरी चढ़ाते, आपने तो मुझे मरने से बचा लिया महराज, जो होता है अच्छे के लिए होता है दोस्तों, आपकी जिन्दगी में भी तरह तरह की परिसानिया होंगी किसी की professional life सही नहीं है, तो किसी की personal life सही नहीं चल रही होगी लाइफ में कोई बहुत बड़ा जट्टा लगा हो लेकिन याद रखिए लाइफ में जो होता है अच्छे के लिए होता है सायद आज ना समझ आ रहा हो आपको लेकिन आने वाले समय में समझ आ जाएगा इसलिए हमेशा पॉज्टिव रहिए और अपने लक्ष को मत भूलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए और वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए